नमस्कार दोस्तों, Ultimate Health and Home Remedies channel में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि थाइस को कैसे कम किया जाए, यानी कि जांघों की जो चर्बी है जिसे हम लोग सेल्यूलाइट बोलते हैं या हम लोग एडिपोज टिश्यूज़ के नाम से उसे जानते हैं, तो ये हम लोग कैसे कम कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है जांघों की चर्बी को कम करना, क्योंकि ये एक्सट्रीम लेवल होता है जब आ, किसी भी व्यक्ति के फैट जमना जो है वो शुरू होता है, तो यहाँ पर जो होता है वो लास्ट फैट जो है वो आकर जमा होता है, तो उसे हम लोग बोलते हैं कि सेल्यूलाइट जो है वो अपना एक्सट्रीम जो पोजीशन है वो ले चुका है। तो कैसे हम लोग उसे कम करें? हम लोग इस चर्बी को सिर्फ और सिर्फ एक्सरसाइज के ज़रिए ही कम कर सकते हैं। फूड भी होते हैं कि अगर आप लोग कैलोरीज़ को कम करते हैं तो ये चर्बी यहाँ की लटकने लग जाती है, क्योंकि जो इलास्टिसिटी होती है स्किन की वो बहुत ज़्यादा बढ़ने लगती है यहाँ पर आकर, और दोबारा से वो रिकवर नहीं होती इलास्टिसिटी, जिसकी वजह से जांघों की जो चर्बी है वो लटकने लग जाती है। डेफिनेटली आप लोग समझ चुके होंगे कि मैं कहना क्या चाहता हूँ। तो आप लोगों को एक्सरसाइज का सहारा लेना होगा, आप लोगों को बॉल एक्सरसाइज करनी होगी जिससे आप लोगों की जो जांघों की जो चर्बी है वो कम हो सके। तो जो आप लोग वीडियो में देख रहे हैं कि कौन सी एक्सरसाइज आप लोगों के लिए बेहतर है, तो आप लोग बॉल एक्सरसाइज का इस्तेमाल करके आप लोग जांघों की चर्बी को कम कर सकते हैं। दूसरा है कि इससे आप लोग जो हाथों में वेट रखना और आप लोग स्क्वाट की तरह पोजीशंस आप लोगों को लेना, तो ये भी आप लोगों की जांघों की चर्बी को कम कर सकती है। इससे आप लोगों की जो सेल्यूलाइट हो गई वो आपस में टूटने लग जाएंगे और वो ऊर्जा बनकर आप लोगों के लिए काम करेंगे। तो डेफिनेटली आप लोगों को ये एक्सरसाइज भी ज़्यादा अच्छी लगेगी, क्योंकि इससे आप लोगों की जो जांघें हैं वो टोन्ड होंगी और उससे स्लिम होने में बहुत ज़्यादा हेल्प आप लोगों को मिल सकेगी। थर्ड है साइकिलिंग के ज़रिए भी आप लोग अपनी जांघों की चर्बी को कम कर सकते हैं। हफ्ते में दो बार आप लोगों को साइकिलिंग ज़रूर करनी चाहिए। पांच बार अगर आप लोग कार्डियो एक्सरसाइज करते हैं तो डेफिनेटली अच्छा है, लेकिन हफ्ते में दो बार साइकिलिंग ज़रूर करनी चाहिए, जिससे जांघों की और पैरों की जो एक्सरसाइज है वो सिर्फ ज़्यादा हो सके। और साथ ही साथ साइकिलिंग करने से आप लोगों की जो रीढ़ है वो भी स्ट्रेट रहती है, जिससे आप लोगों को अदर जो स्पाइनल प्रॉब्लम्स होती हैं वो नहीं होंगी। तो साइकिलिंग करना एक अच्छा ऑप्शन है जांघों की चर्बी को कम करने का। इसके बाद में फुटबॉल है। बहुत बार आप लोगों ने देखा होगा कि जो लोग फुटबॉल खेलते हैं या आउटडोर गेम्स का इस्तेमाल करते हैं, उनके पैर जो होते हैं वो ज़्यादा स्लिम होते हैं as compare to other body parts. तो आप लोगों को इस बात का भी ध्यान रखना होगा कि आप लोग अगर जांघों की चर्बी को कम करना चाहते हैं या थाइस को जिसे हम लोग बोलेंगे कि कम कर करना चाहते हैं, तो आप लोगों को आउटडोर गेम्स का सहारा लेना होगा, जिसमें फुटबॉल जो है एक अच्छा ऑप्शन आप लोगों के पास है। इसके बाद में है ब्रिस्क वॉक। एज यूजुअल मैं हमेशा ही आप लोगों को सजेस्ट करता आया हूँ कि ब्रिस्क वॉक एक अच्छा ऑप्शन है ओवरऑल वेट कम करने का, जिसे हम लोग सबकैंटेनियस फैट, विसरल फैट या हम लोग वाइट फैट भी बोलते हैं। तो ये एक अच्छा ऑप्शन है कि अगर आप लोग ब्रिस्क वॉक करते हैं तो आप लोगों की जांघों की चर्बी भी कम होगी, एब्डोमिनल फैट भी कम होगा, या हम लोग कहें बेली फैट कम होगा। तो डेफिनेटली ओवरऑल बॉडी जो है रिकवर मोड में आएगी अगर आप लोग ब्रिस्क वॉक की ओर जाते हैं तो। तो डिफरेंट टाइप्स के बेनिफिट्स जो हैं आप लोगों के ब्रिस्क वॉक से मिलते हैं। तो अगर आप लोग देखना चाहते हैं कि ब्रिस्क वॉक के कितने बेनिफिट्स हैं तो आप लोग वीडियो के टॉपअप पे जाइए, राइट साइड कॉर्नर पे आप लोगों को कार्ड मिलेगा, वहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हैं कि ब्रिस्क वॉक के कितने फ़ायदे आप लोगों को मिलते हैं। या वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आप लोग देख सकेंगे कि वहाँ पर भी आप लोगों को एक लिंक मिलेगा, उसकी हेल्प से आप लोग ब्रिस्क वॉक के फ़ायदे आप लोगों को मिल जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, और साथ ही अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो अपने व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर इसको शेयर कीजिए ताकि दूसरों के लिए ये मोटिवेशनल वीडियो जो है वो साबित हो सके। आ, मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ कि जो स्लीपिंग होता है, यानी कि नींद जिसको हम लोग बोलते हैं, वो एक लेप्टिन हार्मोन जो आप लोगों की बॉडी में स्रावित होता रहता है उसको इंक्रीज़ करता है। या हम लोग कहें कि जो ग्लूकागन हार्मोन है जो आप लोगों की बॉडी में इंसुलिन के जस्ट विपरीत होता है, उसे भी इम्प्रूव करता है आप लोगों का नींद। यानी कि अगर आप लोग जल्दी सो जाते हैं और लंबे समय तक आप लोग सोते रहते हैं तो आप लोगों की ओवरऑल बॉडी फैट जो है वो रिड्यूस करने का एक अच्छा विकल्प आप लोगों को मिलता है। या हम लोग कहें कि जो आप लोगों की जो हंगर हार्मोन है, G L P one hormone जिसको हम लोग बोलते हैं, अगर आप लोग उसे कम करना चाहते हैं तो आप लोग जो हैं नींद का सहारा ले सकते हैं। जिन जो व्यक्ति ज़्यादा सोते हैं वो ज़्यादा पतले होते हैं एज़ कंपेयर टू जो लोग ज़्यादा जगते हैं, क्योंकि हार्मोनल बैलेंस जो है प्रॉब्लम वो उन लोगों को ज़्यादा होती है जो लोग ज़्यादा जगते हैं। तो इस बात को समझने की कोशिश कीजिए कि आप लोगों को प्रॉपर नींद का सहायता लेनी ही होगी अगर आप लोग एडिपोज टिश्यूज़ या सेल्यूलाइट्स को बर्न करना चाहते हैं तो। धन्यवाद।